आइए अब Long Questions देखते हैं। ये सात नंबर का आता है, इसको भी हम पक्के कर लेते हैं, अस्सी वर्ड में लिखना है। तो शॉर्ट क्वेश्चन आपको बता दिया गया। लॉन्ग में पहला है why was Franz running towards school that day. उस दिन फ्रांज स्कूल की तरफ क्यों भागा जा रहा था। What did he notice during the way, रास्ते में उसने क्या देखा था। ये Rajeev prakashan किताब से सभी क्वेश्चन हैं। तो देखते हैं इसकी कहानी कि भाई फ्रांज जो था उस दिन जो है, जिस दिन स्कूल जा रहा था बहुत तेज भागा जा रहा था स्कूल की तरफ, और क्या उसने देखा था रास्ते में, तो जो जो देखा था और क्यों भागा जा रहा था, ये सब आपको बता देना है बस कहानी की तरह। देखते हैं। दैट डे उस दिन Franz was running towards the school, Franz school की तरफ भागा जा रहा था बिकॉज क्योंकि ही वाज वेरी लेट, क्योंकि उसे बहुत देर हो गया था, and was in great dread of scolding, और उसे डांटे जाने का अत्यधिक डर था। ग्रेड मीन्स डर, स्कोल्डिंग मीन्स डांटे जाना। एक्चुअली वास्तव में his teacher M Hamel had said, उसके अध्यापक एम हैमल ने कहा था दैट कि he would question them on participles, कि वह उनसे पार्टिसिपल यानी विशेषण क्रिया पर प्रश्न पूछेंगे। And Franz didn't know the, हाँ, the first word about them, और फ्रांस उनके बारे में, अ, प्रारंभिक शब्द, पहले पहला अक्षर भी नहीं जानता था, शब्द भी नहीं जानता, मतलब प्रा-, first word means initial knowledge, प्रारंभिक ज्ञान भी नहीं जानता था, मतलब थोड़ा जो भी जानता नहीं था। So he was in double terror, इसलिए उसे दोहरा डर था, टेरर मीन्स डर या आतंक। नॉट नोइंग अबाउट पार्टिसिपल, पहला क्या क्या था, दोहरा डर था, यानी कि दो डर था कि एक, एक तो, अ, पार्टिसिपल को ना जानने के का डर था कि भाई जानता नहीं है, उससे अनजान है, एंड गेटिंग लेट, और उसे देर भी हो गया था, गेटिंग लेट माने देर होना, और देर होने का भी उसे डर था। तो ये था मतलब पहला क्यों भागा जा रहा, दूसरा क्या, क्या उसने रास्ते में देखा था, चलिए उसको भी देख लेते हैं। दूसरा पार्ट, जब नया पार्ट आप नई बात लिखें तो उसको पैराग्राफ जरूर इस तरह से चेंज कर दिया करिए। इन द वे, रास्ते में ही नोटिस्ड, उसने देखा था, क्या क्या देखा था देखिए। द बर्ड्स माने पक्षियों को, चर्पिंग माने चहचहाना, at the edge of the woods, जंग, वुड्स माने जंगल, एड्स माने एज माने किनारा, जंगल के किनारे पर पक्षियों के चहचहाना उसने देखा था। आ, नोटिस माने देखना या ध्यान देना, चहचहाने पर ध्यान दिया था। द प्रूसियन सोल्जर्स, और क्या देखा था कि प्रूसिया के जो सैनिक थे, ड्रिलिंग इन ओपन फील्ड, खुले मैदान में ड्रिलिंग माने युद्ध अभ्यास करना, युद्ध अभ्यास कर रहे थे आ, खुले मैदान में। बैक में पीछे, पीछे सा ऑफ द सामिल माने, सामिल माने आरा मशीन, सामिल होता आरी भी होता है, सामिल आरी की प्लस आरा मशीन, आरा मशीन के पीछे खुले खेत में जो है, अ, प्रूसिया के सैनिक क्या कर रहे थे, युद्ध अभ्यास कर रहे थे, ऐसा भी उसने देखा था। And it was all much more in tempting, और यह और अधिक क्या था, टेम्पटिंग माने लुभावना था, आकर्षक था चाहेगा तो। Then the rule for participle, participle के नियमों से ज़्यादा यह आकर्षक था। When he passed the town hall, जब वह टाउन हॉल माने सभागार, सभागार से होकर गुजरा, then he was called by blacksmith, तब उसे ब्लैक स्मिथ द्वारा जो है, ठीक है, लोहार द्वारा क्या किया गया था, बुला लिया गया था। वाक्टर उसका नाम था, वाक्टर, लोहार वाक्टर द्वारा बुला लिया गया था। Who was there with his apprentice, जो वहाँ पर अपने प्रशिक्षु के साथ था। तो चलिए इसकी एक बार कहानी पूरा एक क्वेश्चन की मैं हिंदी में बता दे रहा हूँ।
फिर से उस दिन फ्रांज जो है स्कूल की तरफ भागा जा रहा था, ये दौड़ते हुए जा रहा था, क्योंकि उसे स्कूल के लिए बहुत देर हुआ था और उसे डांटे जाने का अत्यधिक डर था। वास्तव में उसके अध्यापक एम हैमल ने कहा था कि वह उनसे पार्टिसिपल पर प्रश्न पूछेंगे और फ्रांज उनके बारे में प्रारंभिक ज्ञान भी नहीं जानता था, इसीलिए वह दोहरे डर में था, दोहरे आतंक में था, उसे दो दो तरह से आतंकित था, वह डरा हुआ था। नॉट नोइंग अबाउट पार्टिसिपल, मतलब पार्टिसिपल को ना जानने के बारे में डरा था कि जानकारी नहीं है, और गेटिंग लेट और देर होने के बारे में भी डरा था। फिर उसके बाद जो है रास्ते में उसने देखा कि पक्षियाँ जो है जंगल के किनारे पर या जंगल के छोर पर चहचहा रहे थे और प्रूसिया के सैनिक जो है आरा मशीन के पीछे खुले खेत में जो है युद्धाभ्यास कर रहे थे। और यह सभी और अधिक आकर्षक था उसके लिए, फ्रांस के लिए, than the rule for participle, मतलब पार्टिसिपल के नियमों को याद करने की अपेक्षा यह और अधिक आकर्षक था। जब वह टाउन हॉल से होकर गुजरा था, सभागार से होकर गुजरा था, तब उसने तब उसे एक, एक लोहार वाक, जिसका नाम वाक्टर था, उसके द्वारा बुला लिया गया था, जो वहाँ पर प्रशिक्षु के रूप में था, मतलब अप्रेंटिस कर रहा था, प्रशिक्षु के रूप में था, प्रशिक्षण ले रहा था। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। What was the scene inside the class, class के अंदर क्या दृश्य था? When Franz reach to school, जब फ्रांज स्कूल पहुंचा तो क्लास के अंदर क्या दृश्य था? तो देखिए 2022 में ये पूछा भी गया है, पहला नहीं पूछा है तो पहला इस वर्ष भी आ सकता है, तो आप इस ये पूछा है तो इसको भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। When Franz reached to the school, जब फ्रांज स्कूल पहुंचा, ही फाउंड, ठीक है, उसने क्लास के अंदर क्या देखा था जब वो पहुंचा, तो यही तो बताना है। बता दें कि he found everything so still as Sundays, वह प्रत्येक चीज़ को पाया सो स्टिल माने बहुत शांत पाया, एज संडेज माने जैसे रविवार को सब कुछ शांत रहता। थ्रू द विंडो, खिड़की से होकर, ही सा हिज क्लासमेट्स, खिड़की के थ्रू में से के माध्यम से खिड़की से उस वह अपने क्लासमेट्स यानी सहपाठियों को देखा, ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, जो अपने स्थान पर पहले से ही थे। And M Hamel was work walking up and down with the terrible iron ruler under his arm, and M Hamel was walking, और एम हैमल टहल रहे थे, अप एंड डाउन माने आगे पीछे, विद द टेबल माने भयंकर, आयरन रूलर माने उसे वही जो छड़ी जो होती है, लोहे का पैमाना जो यानी छड़ी, भयंकर छड़ी को लेकर टहल रहे थे, डंडे को लेकर, अंडर his arm अपने बाँह के नीचे, अपने बाँह के नीचे ऐसे डंडे को दबाए हुए छड़ी को टाल रहे थे। ही सा हिज टीचर, वो अपने अध्यापक एम हैमल को देखा, wearing his beautiful green coat, कि वह वियरिंग मैंने पहन रखे थे, पहने हुए थे, हिज ब्यूटीफुल ग्रीन कोट, अपना सुंदर हरा कोट पहने हुए थे। He saw the village people, वह गांव के लोगों को देखा, sitting quietly on the back benches, जो पीछे की बेंचों पर शांतिपूर्वक क्या थे, बैठे हुए थे। इंक्लूडिंग ओल्ड हाउजर, जिसमें पुराना बूढ़ा हाउजर भी थे।
द फार्मर मेयर, भूतपूर्व मेयर माने नगर प्रमुख थे, द फार्मर पोस्ट मास्टर, ठीक है, भूतपूर्व post master and several others, और कई अन्य लोग भी थे। इस तरह के लोग वहाँ पर आए हुए थे। ये सब दृश्य था। चलिए फिर से हिंदी एक बार बता दे रहे हैं कि भाई जब फ्रांज जो है स्कूल पहुँचा था तो उसने क्लास के अंदर क्या देखा था, तो बता दीजिए कि जब फ्रांज जो है स्कूल पहुँचा था तब उसने पाया कि प्रत्येक चीज़ बहुत शांत थी, जैसे संडे को रहती है, रविवार को। खिड़की से उसने अपने सहपाठियों को देखा आल जो पहले से ही अपने स्थानों पर थे, और एम हैमल ठीक है, आप, आप अपना जो है भयंकर डंडा को अपने बाँह के नीचे जो है करके आगे पीछे टहल रहे थे। उसने आ, अपने अध्यापक एम हैमल को, ठीक है, एक, ठीक है, अपने सुंदर हरे कोट को पहने हुए देखा, ठीक है, मतलब उसने अपने अध्यापक को देखा एम हैमल को कि वह सुंदर हरा कोट पहने हुए हैं। उसने गांव के लोगों को देखा, ठीक है, कि वे जो है शांतिपूर्वक बैठे हुए थे पीछे की बेंचों पर। उसने देखा गांव के लोगों को कि पीछे की बेंचों पर शांतिपूर्वक बैठे हुए थे, जिसमें शामिल थे ओल्ड हाउजर, बूढ़े हाउजर थे, भूतपूर्व नगर प्रमुख थे, भूतपूर्व पोस्ट मास्टर थे, डाकपाल, और जिसको कहते हैं, और कई अन्य लोग भी थे। तो और उसके बाद आगे देखते हैं, विदाउट ए वर्ड, बिन, सॉरी ये इसमें से नहीं है, दो के बाद तीसरा देखते हैं। हाँ, यहाँ इसके बाद थोड़ा सा इसमें बचा है, ये पेज जो है इस इधर साइड में है। हाँ, तो कह रहे हैं कि हाँ, जो जो लोग थे पोस्ट मास्टर तक सब बताया गया। उसके बाद थोड़ा सा इसमें से बचा है, इधर पेज पे भी उसको बता दें। So everything and everybody was still, इसलिए प्रत्येक चीज़ और प्रत्येक व्यक्ति क्या था, स्टिल माने शांत था, एंड साइलेंट, ठीक है, स्टिल माने शांत भी होता है, स्थिर भी कह सकते हो, क्योंकि साइलेंट माने भी शांत यहाँ दिया, या खामोश कह दो। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति वहाँ पर स्थिर और शांत था, उस दैट डे माने उस दिन स्थिर और शांत था, या शांत और खामोश था। चलिए इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। ये भी देखिए 2022 में पूछा गया, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बुक से आ रहे हैं, पिछले साल भी दिए थे ये किताब में। तीसरा क्वेश्चन करा, how did the announcement of the last lesson affect Franz. अंतिम पाठ का अनाउंसमेंट माने घोषणा कैसे जो है फ्रांज को क्या किया, प्रभावित किया था। अंतिम पाठ की घोषणा फ्रांज को कैसे प्रभावित किया था, चलिए देख लेते हैं कैसे प्रभावित किया था। The announcement of the last lesson affected Franz in very deep manner. Last lesson की, की जो है घोषणा जो है अफेक्टेड फ्रांज, फ्रांज को प्रभावित की in a very deep manner, बहुत ही गहरे तरीके से प्रभावित किया। Those words were a thunder clap for him, वे शब्द उसके लिए बिजली की गड़गड़ाहट के समान थे। ठीक है, थंडर क्लैप माने बिजली की गड़गड़ाहट या बादल की गड़गड़ाहट के समान थे। He started to think about his mother tongue French, वो अपनी मातृभाषा फ्रेंच के बारे में सोचने लगे। ही थॉट that, उसने सोचा कि he hardly knew how to write, कि वह मुश्किल से ही लिखना जानता है। And he should never learn any more, और वह और अधिक कभी नहीं सीख, सीख पाया। ठीक है, कि वो इसको बारे में सोचा। He was feeling sorry for not learning his lessons, वो अपने पाठ ना याद कर पाने के लिए बहुत सॉरी महसूस कर रहा था, मतलब खेद महसूस कर रहा था। देखिए ये सब शॉर्ट क्वेश्चन में भी ये सब बातें आई हैं, तो इसलिए शॉर्ट आप याद किए हैं तो बना बना के लॉन्ग भी लिख सकते हैं, लॉन्ग याद किए हैं तो उसमें शॉर्ट भी लिख सकते हैं जो उससे रिलेटेड ना है। हाँ, आगे कह रहे हैं कि he thought that he hardly knew, तो हो गया। He was feeling sorry for not learning his lessons, अपना पाठ नहीं याद करने पाने के नाते वह खेद महसूस कर रहा था। His books, उसकी किताबें, that he had seemed such a nuisance while a while ago, उस बुक्स उसकी किताबें, that had seemed जो सीम्ड माने प्रतीत होती थी, सच इस, इस प्रकार से, न्यूसेंस माने परेशानी करने वाली, परेशानी उत्पन्न करने वाली चीज़, ए वाइल एगो माने कुछ समय पहले, तो उसकी किताबें जो कुछ समय पहले उसे इस इतना जो परेशान करने वाली प्रतीत होती थी, ठीक है, सुमिस इतना या बहुत बहुत इस प्रकार से परेशान करने वाली चीज़ें होती थी, which were so heavy to carry, जो ले जाना उसके लिए बहुत भारी महसूस होता था, कैरी मीन्स ले जाना। हिज हाँ his grammar उसके व्याकरण की किताब, and history of the saints और साधु संतों के इतिहास की किताब, वर ठीक है, were felt old friends by him, ठीक है, वर फेल्ट उन, उन्हें महसूस किया गया, ओल्ड फ्रेंड्स माने पुराने मित्र, बाय हिम माने उसके द्वारा, उसके द्वारा पुराने मित्र के रूप में महसूस किया गया। और ठीक है, देखिए यहाँ were felt old friends by him, उसके द्वारा पुराने मित्र के रूप में महसूस किया गया। The idea that his master was going away, कि यह विचार कि उसके मा-, मास्टर मिस गुरु जी वाज गोइंग अवे, चल, चले जा रहे थे स्कूल को छोड़कर, that he should never see him again, और वह उन्हें दोबारा कभी नहीं देख पाएगा, made him forget all about his ruler, वह उससे वह भूल गया, मेड हिम फॉरगेट उसे भुला दिया गया, भूलने के लिए वह मजबूर हो गया, आल सब कुछ अबाउट his ruler, उनके रूलर के बारे में जो डंडे से मारते थे उसके बारे में, and how cranky he was, और वह कितना क्रैंकी माने सनकी मिजाज के थे, थोड़े कड़क मिजाज के थे, इसको भी वो भूल गया। सो, इसीलिए इन टोटल माने कुल मिलाकर के the announcement of the last lesson, अंतिम पाठ की घोषणा, मेड फ्रांज रियलाइज्ड, फ्रांज को महसूस करा दिया the importance of the native languages, native माने स्वदेशी, अपने देश की, अपने देश की भाषा के महत्व को जो है क्या कर दिया, उसको महसूस करा दिया। तो चलिए एक बार फिर से इसकी केवल हिंदी हम देख लेते हैं, ठीक।
हाँ प्रश्न कह रहा है कि हाँ अंतिम पाठ की घोषणा कैसे फ्रांस को प्रभावित किया? तो उत्तर है अंतिम पाठ की घोषणा ने फ्रांस को बहुत ही गहरा, गहरे तरीके से प्रभावित किया। वे शब्द उसके लिए जो है बिजली की गड़गड़ाहट के समान थे। वह उनके बारे में, ठीक है, वह अपनी मातृभाषा फ्रेंच के बारे में सोचने लगा। उसने सोचा कि वह मुश्किल से ही लिखना जानता है और वह और अधिक कभी सीख नहीं पाएगा, ठीक है, सीख नहीं पाया पाया था, इसको भी उसने सोचा। वह महसूस उसे खेद, वह उसे खेद महसूस हो रहा था कि वह अपने पाठों को नहीं याद कर पाया, अपनी किताबें, ठीक, और उसकी किताबें जो उसे इतना परेशान करने, कुछ कुछ समय पहले, ये वाली, जो कुछ समय पहले उसे इतना परेशान करने वाली चीज़ प्रतीत होती थी, which were so heavy to करें, जो ले जाना वह बहुत भार महसूस करता था, भारी महसूस करता था, अपनी ग्रामर की किताब और उसके साधु संतों के इतिहास की किताब, और उसके द्वारा अब पुराने दोस्त के रूप में समझे जाने लगी। इतना लगा उसको हो गया। द आई, हाँ, उसके बाद कहना है कि वह विचार जो उसके गुरु या विचार के विचार की उसके गुरु जी जा रहे थे, ठीक है, जिससे वह, वह जो है, जिससे वह कभी नहीं देख पाएगा दोबारा, ठीक है, वह उनके, उससे वह उनके पै, पैमानक मतलब वही छड़ी, छड़ी को के बारे में सब कुछ भूल गया और वह कितना सनकी थे, ठीक है, और मतलब चिड़चिड़ा स्वभाव के थे, यह सब भी भूल गया, ठीक है। क्रैंकी माने जो थोड़ा सा चिड़चिड़ा स्वभाव का हो, ठीक है, गुस्सैल जिसको कह सकते हैं, कितना गुस्सैल थे, गुस्सा करते थे, इसको भी वो भूल गया। इसीलिए कुल मिला के कर जो है अंतिम पाठ की घोषणा जो है फ्रेंच को, फ्रांस को महसूस करवा दिया, स्वदेशी भाषा के महत्व को महसूस कर दिया। चलिए फिर अगला देख लेते हैं, चौथा क्वेश्चन है, व्हाट हैपेंड एट लास्ट, अंत में क्या हुआ? How did M Hamel last the class, M Hamel ने क्लास को कैसे लास्ट में समाप्त किया, देखते हैं। एट लास्ट अंत में the church clock struck twelve, गिरजाघर की घड़ी में बारह बजे, एंड then the Angelus, और फिर एंजलस नाम की प्रार्थना हुई। The trumpets of the Prussian, Prussia के सैनिकों की ट्रम्पेट्स माने तुरहियाँ, रिटर्निंग फ्रॉम ड्रिल, युद्ध से जो वापस आ रहे थे, लौट रहे थे सैनिक, sounded under the their windows, उनकी खिड़की के नीचे जो है साउंडेड माने उनकी आवाज़ आई। किसकी आवाज़ आई? तुरहियों की आवाज़ आई। कहने का मतलब ये, ये है कि युद्ध अभ्यास से वापस आते हुए प्रूसिया के सैनिकों के, के तुरहियों की आवाज़ खिड़कियों के नीचे तक आई। एम हैमेल स्टूड अप खड़े हो गए। ही लुक्ड वेरी पेल, वह बहुत पीले से दिखाई पड़े, पीले पड़े हुए दिखाई पड़े। He tried to say something, वह कुछ कहने का प्रयास कर रहे थे, but something choked his throat, लेकिन कुछ उसके गले में, उनके गले में चोक्ड में अवरुद्ध कर देना, कुछ उनका गला अवरुद्ध हो गया, मतलब बोल नहीं पाए। कभी कभी होता है ना कि ज़्यादा इमोशनल हो बात जाता आदमी तब भी नहीं बोल पाता। एक्चुअली वास्तव में he was unable to speak, वह वास्तव में बोलने में असमर्थ थे, ठीक है, due to the pain of farewell, विदाई के दर्द के कारण, मतलब विदा हो रहे थे तो उससे उनको तकलीफ थी। And the last day in the town, और उस दिन टाउन में जो है उनका कस्बे में अंतिम दिन था। So he couldn't go on speaking any more, इसलिए वह और अधिक नहीं बोल सके, बोलना जारी नहीं रख सके। Then he turned to the black board, फिर वह ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े। Took a piece of chalk, एक, एक चाक का एक टुकड़ा उठाए, and wrote as large as he could, और उतना लंबे, लार्ज मतलब विशाल, बड़ा, उतना बड़े अक्षर में लिखे जितना वह लिख सकते थे। वाइव लव फ्रांस, ठीक है, इसका मतलब होता है फ्रांस जिंदाबाद, लॉन्ग लिव फ्रांस, इसका इंग्लिश वर्जन होगा। देन ही स्टॉप्ड, लिखा कि वाइव लव फ्रांस यानी फ्रांस जिंदाबाद, ये लिखे। देन ही स्टॉप्ड, फिर वह रुक गए, and leaned his head against the wall, और दीवार के सहारे अपने सिर को झुका लिए, ठीक है। एंड और विदाउट ए वर्ड, बिना एक भी शब्द किए कहे, ए गेस्चर टू देम, गेस्चर में से हाव भाव, जैसे फेशियल हाथ से जो हाव भाव करते हैं, इशारा करते हैं, हाँ, बिना एक भी शब्द कहे, made a gesture to them, वह उनसे जो है अपने हाथों से इशारा किए, विथ हिज हैंड्स, अपने हाथों से जो है इशारा किए, गेस्चर्स किए। स्कूल इज डिसमिस्ड, क्या इशारा किए कि स्कूल डिसमिस्ड माने स्कूल में छुट्टी हो गई है, यू मे गो, तुम घर जा सकते हो, ठीक है। चलिए एक बार इसका हम हिंदी फिर से बता देना चौथे का, ताकि आपके दिमाग में और अच्छी कहानी बैठ जाए। अब टेंशन तनिक भी ना लीजिए कि नहीं याद कर पाए आज तक तो हम क्या करेंगे, नहीं लिख पाएंगे, बिल्कुल लिख पाएंगे। आप हिंदी इस तरह से सुन लीजिए, बना बना कर भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास समय है तो आप याद करिए, नहीं तो आप बना बना के लिखिए, नंबर आपको पूरा मिलेगा। देखिए प्रश्न क्या करा कि अंतिम, अंत में क्या हुआ था, एम हैमल जो है, ठीक है, कैसे अंतिम पाठ को समाप्त किए थे। देखते हैं कैसे क्लास को एम हैमल समाप्त किए थे, और ठीक है अंत में क्या हुआ था, एम हैमल अपना पाठ कैसे समाप्त किया था। चलिए देखते हैं। अंत में जो है गिरजाघर की घड़ी में बारह बजा और तब एंजलस नामक की प्रार्थना हुई। जो है युद्ध अभ्यास से लौटते हुए प्रूसिया के सैनिकों की तुरहियाँ उनके खिड़कियों के नीचे तक बजी, साउंडेड मीन्स बजना या उनकी आवाज़ आना, ठीक है, बज रही थी तो उनके खिड़की के नीचे तक आवाज़ आई। एम हैमेल खड़े हो गए, वह बहुत पीले से दिखाई पड़े, चेहरा पीलापन उनके चेहरे पर दिखाई पड़ा। वह कुछ कहने का प्रयास किए लेकिन उनके गला, उनका गला कुछ जो है अवरुद्ध हो गया किसी चीज़ से। वास्तव में वह विदाई के दर्द के कारण जो है बोलने में असमर्थ थे। और ठीक है, उस कस्बे में उनका अंतिम दिन था, इसका भी उनको तकलीफ था, ठीक है, और कस्बे में उनका अंतिम दिन था, इसीलिए वह और अधिक नहीं बोल पाया। फिर वह ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और एक चाक का टुकड़ा लिए और उस पर बड़ा अक्षर में लिख दिए, जितना बड़ा वह लिख सकते थे वो, कि वाइब ऑफ फ्रांस, फ्रांस जिंदाबाद। फिर वह खड़े स्टॉप रुक गए और and leaned his head against the wall, फिर फिर वह रुक गए और दीवार के सहारे अपने सिर को झुकाए और बिना एक भी शब्द कहे अपने हाथों से जो है वो इशारा किए कि स्कूल जो है में छुट्टी हो गई है, तुम घर जा सकते हैं। तो आई होप समझ में आ गया। चलिए लास्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिए 2022 में भी आ गया, आया है। प्रश्न करा है व्हाट इज़ द रीजन, क्या कारण है that made M Hamel declare that, जिस जिससे एम हैमल यह घोषणा करने के लिए मजबूर हो गए कि the last lesson, the lesson, the lesson वह पाठ which he was going to teach on that fateful day, तो which he was going to teach जो वह पढ़ाने जा रहे थे, ऑन दैट उस फेटफुल माने भाग्य से पूर्ण डे माने दिन, उस भाग्यशाली दिन जो पढ़ाने जा रहे थे, was to be the last lesson की वही अंतिम पाठ था। ठीक है, चलिए फिर से एक बार इस प्रश्न का मतलब समझा देते हैं आपको। कह रहा है कि व्हाट इज़ द रीजन, क्या कारण था, that made M Hamel declare that, जिससे एम हैमल ने घोषणा कर दिया कि, कि वह द लेसन वह पाठ which he was going to teach on that fateful day, जो उस भाग्यशाली दिन वह पढ़ाने जा रहे थे, वाज कि was to be the last lesson, कि वही उनका अंतिम पाठ है। मतलब कि क्या कारण था कि एम हैमल ने घोषणा करके कह दिया कि जो पाठ वो पढ़ाने जा रहे हैं वही अंतिम पाठ है, क्यों ऐसा कह दिया। चलिए देख लेते हैं, दो हज़ार बाईस में पूछा भी गया है। M Hamel was teaching in the school for the last forty years, M Hamel इस स्कूल में पिछले चालीस सालों से पढ़ा रहे थे। He open a grammar book, वह एक ग्रामर की किताब खोले, and taught them their last lesson, और उन्होंने उनका अंतिम पाठ पढ़ाए। He was he said that, उन्होंने कहा कि it was the my it was my last lesson, यह मेरा अंतिम पाठ है। M Hamel said that, M Hamel ने कहा कि the French language was the most beautiful language in the world, ठीक है, कि फ्रांस की भाषा संसार में सबसे अधिक सुंदर भाषा है, द क्लियरेस्ट मोस्ट लॉजिकल, सबसे अधिक शुद्ध और सबसे अधिक तार्किक है। ही फर्दर सेड दैट, उन्होंने आगे कहा कि दे मस्ट गार्ड इट, उन्हें इसकी रक्षा करना चाहिए, अमंग देम स्वयं के बीच में, and never forget it, never forget it, और इसे कभी भूले भूलें ना। तो अब देखिए यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक ये है कि मस्ट के साथ फर्स्ट फॉर्म लगा तो नेवर फॉरगेट फॉरगेट ही कर दें, कोई पास्ट में लिखना जरूरी नहीं है। तो चलिए अब एक बार फिर से हम इसको बता दे रहे हैं कि मतलब कि एम हैमल क्यों घोषणा कर दी, क्या कारण था कि वही अंतिम पाठ था। तो इसका हिंदी में अर्थ देख लेते हैं एक बार।
एम हैमेल इस स्कूल में जो है पिछले चालीस सालों से पढ़ा रहे थे। उन्हों उन्होंने ग्रामर की किताब खोला और उन्हें उनका अंतिम पाठ पढ़ाया। उन्होंने कहा कि यह मेरा अंतिम पाठ है। एम हैमेल ने कहा कि फ्रांस की भाषा सबसे अधिक सुंदर भाषा है संसार में, सबसे अधिक स्पष्ट है, सबसे अधिक तार्किक है। उन्होंने आगे कहा कि उन्हें जो है इसकी स्वयं के बीच में रक्षा करनी चाहिए और इसे भूलना कभी नहीं चाहिए। आई होप समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर लें। आपका एक पार्ट हम शॉर्ट लॉन्ग दोनों फिनिश कर दिए और इसके बाद आपको दो पार्ट भी फिनिश कर दिया जाएगा और सप्लीमेंट्री भी फिनिश कर दिया जाएगा, इसलिए आप चैनल से जुड़े रहें। फटाफट आपको जो है इंग्लिश का पेपर की आप अच्छी तैयारी कर लीजिए। और इस समय क्योंकि इंटर का मैं ज़्यादा से ज़्यादा बना रहा हूँ, उसके बाद फिर हाई स्कूल का भी क्योंकि पेपर उसका एक अप्रैल को है, आपका जल्दी है, तो इसलिए आपका पूरे कवर कर रहा हूँ। रिवीजन करिए जिनका तैयार है, जिनका नहीं तैयार है तो इस तरह से पढ़िए, आराम से निकल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. Channel को सब्सक्राइब घंटी दबा लीजिए जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ताकि अगले पार्ट की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। मॉडल पेपर भी क्योंकि मैं उपलब्ध करा रहा हूँ, ठीक है। मॉडल पेपर का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा, उसको भी आप ज़रूर देख लेना। Thanks for watching video.